पाकिस्तान के चर्चित मौलाना tariq jameel के बेटे की गोली लगने से मौत, जांच में जुटी पुलिस। Tariq Jameel पाकिस्तान में एक बेहद चर्चित चेहरा हैं। उनके बेटे की मौत पर पाकिस्तान के तमाम बड़े नेताओं ने दुख जाहिर किया है। पाकिस्तान के कार्यकारी प्रधानमंत्री अनवारुल हक काकड़ ने भी asim jamil की मौत पर गम का इजहार किया है। Tariq jameel ने बेटे की मौत को एक हादसा बताते हुए कहा है कि उनके परिवार के लिए दुख की इस घड़ी में सभी दुआ करें। Tariq jameel के घर पर भी काफ़ी लोग पहुंच रहे हैं। हाइलाइट्स। पाकिस्तान में काफ़ी मशहूर हैं molana tariq jameel। Tariq jameel ने बेटे की मौत को बताया हादसा। पुलिस ने कहा आसिम ने खुद को गोली मारकर दी जान। सारी खबरें हाइलाइट्स में पढ़ने के लिए ऐप डाउनलोड करें। Asim jamil का काफ़ी समय से मानसिक बीमारी का इलाज भी चल रहा था। लाहौर, पाकिस्तान के चर्चित मौलाना और तबलीगी जमात के नेता Tariq jameel के बेटे asim jamil की गोली लगने से मौत हो गई है। पंजाब के टलंबा में Tariq jameel के घर पर ही आसिम को गोली लगी, जिसके बाद उनको अस्पताल में मृत घोषित कर दिया गया। रविवार रात करीब साढ़े दस बजे Tariq jameel ने ट्वीट करते हुए बेटे की मौत की पुष्टि की है। उन्होंने लिखा कि टलंबा में मेरे बेटे asim jamil की मौत हो गई है। इस हादसे ने पूरे माहौल को गमगीन कर दिया है। सभी से गुजारिश है कि हमें अपनी दुआओं में याद रखें। पुलिस की शुरुआती जांच में तीस साल के asim jamil की मौत की वजह आत्महत्या बताई गई है। मियां चन्नू के डीएसपी मोहम्मद सलीम ने पाकिस्तान के अखबार डॉन से बताया कि शनिवार रात आसिम को गोली लगने की जानकारी मिली। परिवार और पुलिस के लोग आसिम को घायल हालत में टलंबा हेल्थ सेंटर ले गए, जहां डॉक्टरों ने आसिम को मृत घोषित कर दिया गया। इसके बाद शव को परिवार को सौंप दिया। स्थानीय मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक आसिम लंबे समय से मानसिक बीमारी से जूझ रहे थे। उनका कुछ समय पहले तलाक भी हो गया था, जिसके बाद वो काफ़ी परेशान थे। गार्ड से गन छीनकर खुद को मारी गोली। मुल्तान क्षेत्रीय पुलिस अधिकारी सोहेल चौधरी ने कहा कि आसिम ने अपने घर के जिम में खुद को गोली मारी है। चौधरी के मुताबिक आसिम अपने घर पर ही बने जिम में एक्सरसाइज के लिए गए थे। इसी दौरान उन्होंने गार्ड से पिस्तौल छीनकर खुद के सीने में गोली मार ली। पुलिस ने घटना का सीसीटीवी फुटेज भी हासिल कर लिया है। वीडियो में आसिम को खुद को गोली मारते देखा जा सकता है। पुलिस ने सीसीटीवी फुटेज को फॉरेंसिक जांच के लिए भेज दिया है, जिसके बाद मौत से जुड़ी बाकी चीजें साफ हो सकेंगी। चौधरी के मुताबिक परिवार ने भी आसिम के आत्महत्या करने की बात कही है। आसिम की मौत पर इस मौत पर पाकिस्तान के कार्यकारी प्रधानमंत्री अनवारुल हक काकड़, पंजाब नेशनल असेंबली के स्पीकर राजा परवेज अशरफ, पीएमएल-एन की सीनियर नेता मरियम नवाज समेत तमाम नेताओं ने दुख जाहिर किया है। पूर्व प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ ने अपने ट्वीट में लिखा कि मौलाना tariq jameel के बेटे asim jamil बहुत कम उम्र में हमें छोड़ गए। इस हादसे में हम सब Tariq jameel के गम में शरीक हैं। अल्लाह आसिम को जन्नत में जगह दे और परिवार को इस मुश्किल घड़ी में सब्र रखने की हिम्मत दे।